बी ए पार्ट 3rd के पेपर 2nd में हम आधुनिक हिंदी निबंधकार इस विषय पर अध्ययन कर रहे हैं। इसके पहले भाग के अंतर्गत मैंने आपको निबंध का प्रादुर्भाव और हिंदी निबंध के प्रादुर्भाव से पहले देखें तो यूरोप में इसके जन्मदाता कौन रहे हैं और गद्य के विकास में जो भारतेंदु युग से पूर्व हिंदी निबंध का विकास किस रूप में हुआ, किन किन महान लेखकों के द्वारा इसका विकास किया गया, एक भूमिका के रूप में मैंने आपको पहले भाग में इसमें आपको बताया था। आज हम इस व्याख्यान के दूसरे भाग में भारतेंदु युग से लेकर आज तक गद्य के विकास में, दूसरे शब्दों में कहें तो निबंध के विकास में किन किन विद्वानों का, आचार्यों का, लेखकों का महत्वपूर्ण योगदान रहा और उसको हम इस दूसरे भाग में हम आज आयोजित कर रहे हैं। यदि हम हिंदी निबंध के विकास को देखें तो उसमें भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग, शुक्लोत्तर युग और उसके पश्चात स्वातंत्र्योत्तर युग जो है वह बहुत महत्वपूर्ण है। भारतेंदु युग से हम इसकी शुरुआत करेंगे। गद्य की अन्य विधाओं के समान निबंध का जो प्रारंभ है वह उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में भारतेंदु हरिश्चंद्र और उसकी मित्र मंडली के जो लेखक है उनके द्वारा किया गया। भारतेंदु की मित्र मंडली में बालकृष्ण भट्ट, बाल मुकुंद गुप्त, राधाचरण गोस्वामी, प्रताप नारायण मिश्र आदि ऐसे बहुत सारे उनके मित्र मंडली थे जिनके, जिन्होंने भारतेंदु हरिश्चंद्र के साथ मिलकर के हिंदी निबंध का बहुत तेज गति से विकास किया। भारतेंदु ने व्यंग्यात्मक निबंध लिखे और लेकिन उनके सामान्यतः उनके जो निबंध हैं वह वर्णात्मक ही अधिक रहे थे। इस युग में यदि हम सर्वश्रेष्ठ निबंधकार कहें तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के अतिरिक्त बालकृष्ण भट्ट और प्रताप नारायण मिश्र बहुत महत्वपूर्ण निबंधकार हैं, जिन्होंने इन निबंधकारों ने हम देखें तो अंग्रेजी भाषा के निबंधकार जो एडिसन और स्टिल हैं, इन दोनों से इनकी तुलना तक की जाती है। यानी आप इसको अच्छी तरह दोबारा ध्यान दें कि बालकृष्ण भट्ट और प्रताप नारायण मिश्र, इन दोनों निबंधकारों की तुलना प्राय अंग्रेजी भाषा के जो निबंधकार एडिसन और स्टिल है उनसे की जाती है। यह बहुत महत्वपूर्ण बात है कि हिंदी निबंध की शुरुआत में ही इतने सशक्त और प्रौढ़ निबंधकार हमें मिले कि जिनकी तुलना एडिसन और स्टिल से की गई। निबंध की साहित्यिक विशेषताएं स्वच्छंदता, निबंध चिंतन, आत्मीय शैली, आडंबरहीनता, निजी व्यक्तित्व की गहरी छाप आदि इन दोनों लेखकों के द्वारा जो निबंध लिखे गए उसमें ये सारी बातें महत्व पूरे भरपूर मात्रा में हमें मिलती है। इसके साथ साथ में बहुत सरल और सरस शब्दावली, मुहावरों, लोकोक्तियों का प्रयोग भी इन सभी इन दोनों निबंधकारों ने जमकर किया और इस कारण से ये बहुत अधिक प्रसिद्ध हुए। गोस्वामी जी के जो निबंध हैं, वे निबंध मुख्यतः व्यंग्यात्मक ही अधिक रहे हैं। उन्होंने धार्मिक, सामाजिक और कुरीतियों का विरोध व्यंग्य के माध्यम से किया। और बाल मुकुंद गुप्त यदि हम देखें तो भारतेंदु युग के एक ऐसे निबंधकार हैं जो सशक्त रूप से व्यंग्य विधा के एक प्रौढ़ हम रचनाकार हमारे सामने आते हैं। भारतेंदु युग में प्रारंभ में ही इस प्रकार की सशक्त विधा को लिखने वाले बाल मुकुंद गुप्त ने जो प्रसिद्ध हुए हैं वो अपने शिव शंभु के चिट्ठे नामक अपनी निबंध माला के कारण वे अधिक प्रसिद्ध हुए और प्रसिद्ध हुए और उनके निबंध इस उस काल में बहुत लोकप्रिय हुए शिव शंभु के चिट्ठे। बद्रीनारायण प्रेमधन ने अलंकृत शैली का प्रयोग किया था और इस कारण से वे प्रसिद्ध हुए। भारतेंदु युग जो हिंदी निबंध का प्रारंभिक युग है, उसको ही कई विद्वान उसको स्वर्ण युग तक कह देते हैं। यह एक आश्चर्यजनक तथ्य है कि हिंदी निबंध का जो प्रारंभिक दौर है, विकास का जो पहला चरण है, उसे ही स्वर्ण युग कह दिया गया। इससे पता चल जाता है कि हिंदी निबंध अपने प्रारंभिक उत्कर्ष को किस रूप में प्राप्त कर चुका था। उसके बाद में हिंदी निबंध उस रूप में प्राप्त नहीं हो पाया, किंतु यह तथ्य काफ़ी हद तक कई विद्वानों को स्वीकार नहीं है। फिर भी इस बात को तो हमें स्वीकार करना ही पड़ता है कि भारतेंदु युग में जो हिंदी निबंध है वह विभिन्न पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से अपनी बहुत तेज गति से न केवल विकास किया वरन अपनी प्रौढ़ अवस्था को भी प्राप्त किया। पर <coughs> उस काल की एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि प्रत्येक लेखक का अपना एक पत्र था जिसमें वह अपना प्रतिमास वह लिखते थे, निबंध उसमें ही छपते थे, जिसमें कुछ प्रमुख जो निबंधकार हैं उनके जो पत्र हैं उनकी आप ध्यान में रखें अपने उत्तर में। जैसे बालकृष्ण भट्ट का पत्र हिंदी प्रदीप बहुत लंबे समय तक इसका प्रकाशन हुआ। इसके माध्यम से लेखक और पाठक के मध्य एक सहज निकटता स्थापित हुई थी। इसी तरह अन्य जो निबंधकार हैं वो भी इस युग में उनके द्वारा कुछ पत्र पत्रिकाएँ निकाल निकाली गई थी। इस युग के निबंधों में जो विषय की विविधता है वह बहुत पर्याप्त मात्रा में है और धार्मिक और सामाजिक जो आडंबर पाखंड है, कुरीतियाँ, उन पर करारा व्यंग्य है। इस या इस निबंधों की एक जो कमी हम मान सकते हैं कि वह वर्णात्मक अधिक है। उसमें यात्रा, मेलों, उत्सवों तक के पर निबंध लिख दिए गए हैं और बहुत सरल शैली में वे वर्णात्मक निबंध हैं। इस कारण से वे कुछ निबंध प्रौढ़ रचना में शामिल नहीं हो पाए। इस युग के निबंध मौजी, फक्कड़पन, मस्त मौला स्वभाव के थे, लेकिन अपनी राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, राष्ट्रीय चेतना से पूरी तरह जुड़े हुए थे। उनसे कभी भी पीछे नहीं हटे। अपने निबंधों में उन्होंने इन सब तथ्यों को अच्छे तरीके से अभिव्यक्त किया था।
अब हम हिंदी निबंध के इस भारतेंदु युग के पश्चात आज हम अब द्विवेदी युग पर हम चर्चा करेंगे। पहले द्विवेदी युग और उसके देखिए संक्षेप में ही हम इस पर चर्चा करेंगे उसके पश्चात, क्योंकि हमारा जो मूल विषय है वह है आधुनिक हिंदी के प्रमुख निबंधकार, जिसमें हम एक एक निबंधकारों पर हम चर्चा करेंगे। इस विषय पर द्विवेदी युग में हम देखें तो बीसवीं शताब्दी के प्रथम 20-25 वर्षों में महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर जो द्विवेदी युग पड़ा था, इस युग में निबंध रचना बहुत जारी तो रही, किंतु पूर्व युग की तुलना में ज़्यादा नहीं थी। इस युग में गोविंद नारायण मिश्र एक महत्वपूर्ण निबंधकार थे, तो सरदार पूर्ण सिंह भी हमारे सामने नजर आते हैं। ये जो सरदार पूर्ण सिंह हैं या अन्य जो निबंधकारों के जिसमें मैंने आपको नाम बताई भारतेंदु हरिश्चंद्र, इनका हम अलग से स्वतंत्र रूप से भी थोड़ा परिचय हम करेंगे। पूर्ण सिंह के निबंध भावात्मक हैं, जिसमें उनका सर्वाधिक प्रसिद्ध निबंध है मजदूरी और प्रेम। सरदार पूर्ण सिंह का निबंध हमारी पाठ्य पुस्तक में भी है। माधव प्रसाद मिश्र भी इस युग के एक अच्छे भावात्मक निबंधकार हैं। द्विवेदी जी ने कुछ व्यंग्यात्मक और भावात्मक निबंध भी लिखे थे। डॉक्टर पदम सिंह शर्मा इस युग के निम, के निबंधों में व्यंग्यात्मकता और उनके व्यक्तित्व की गहरी छाप हमें देखने को मिलती है। द्विवेदी युग के निबंधों में सामान्य रूप से जो भारतेंदु युग में जो एक मौज मस्ती और जिंदा दिली जो मिलती है निबंधों, वो ऐसा नहीं है। उस युग में द्विवेदी जी का जो व्यक्तित्व है उनकी गहरी छाप है, जिसमें कारण से अधिकांश जो निबंध है वह गंभीरता से ओतप्रोत हो गई हैं। भारतेंदु युग के निबंधों में चिंतन नहीं था, जबकि द्विवेदी युग के निबंधों में चिंतन अधिक है। भारतेंदु युग के निबंध एक वार्तालाप की तरह से है, तो द्विवेदी युग के निबंध हैं वह एक विवेचनात्मक दृष्टिकोण से। अब हम संक्षेप में शुक्ल युग की चर्चा करेंगे। शुक्ल युग के निबंधकारों में यदि हम देखें तो हिंदी निबंध वास्तव में यदि यदि गंभीरता और प्रौढ़ता के दृष्टिकोण से देखें तो वह शुक्ल युग में ही हुआ था, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस बात को प्रतिपादित किया कि निबंध एक हल्की रचना नहीं है, उसे लिखने वाला और पढ़ने वाला दोनों ही सशक्त और प्रौढ़ होने चाहिए। शुक्ल जी के निबंधों की संख्या तो ज़्यादा नहीं है, किंतु उन्होंने उनके निबंधों में जो एक गंभीरता है वैसी गंभीरता हमें हिंदी साहित्य में ना तो पूर्व में मिली ना उसके पश्चात। हालांकि उसके पश्चात उस युग के उनकी शैली का अनुसरण करने वाले अनेक निबंधकार हमारे सामने आए, लेकिन वे शुक्ल जी की ही शैली का ही उन्होंने अनुसरण किया जिसमें गंभीरता मिलती है, जैसे आचार्य नंददुलारे वाजपेयी, नगेंद्र आदि।
निबंध की आत्मीयता या स्वच्छंदता के दर्शन जो हैं वह कम होते हैं। मनोविकार संबंधी जो आचार्य शुक्ल के निबंध हैं वे बहुत ही सरल उत्तम हैं और वे अपने विचारों के साथ साथ वे व्यंग्य के जो छींटे डालते हैं उसके साथ साथ लेखक के साथ भावात्मक संबंध स्थापित हो जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने निबंधों में जो एक गंभीर आलोच आलोचक के रूप में वे दिखाई देते हैं, उससे हटकर के गुलाब राय ने अपने निबंधों में थोड़ा हास्य व्यंग्य से संबंधित पुट डाल करके निबंधों को थोड़ा सरल और सरस बनाने का प्रयास किया। शुक्ल युग के निबंधकारों में जो गुलाब राय जी हैं उसके अतिरिक्त डॉक्टर रघुवीर सिंह और अन्य लेखक शिव पूजन सहाय भी हम मान सकते हैं जो शुक्ल युग के ही हैं, जिनके निबंधों में निजीपन या निजी जीवन से संबंधित जैसे उनके निबंध मिल जाते हैं। अब हम इस विषय पर जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो हमारा अध्याय होगा वह है स्वातंत्र्य निबंध साहित्य, और उसी से संबंधित हमारा जो विषय होगा वह आधुनिक हिंदी निबंध के आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रमुख निबंधकार इसी में आएँगे। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हिंदी निबंध साहित्य किस रूप में हमारे सामने आया और उसके प्रमुख निबंधकार कौन-कौन रहे हैं, इन सब पर हम एक एक निबंधकारों पर हम चर्चा करेंगे अपने अध्याय इसके अंतर्गत। लेकिन एक परिचय के रूप में संक्षेप में मैं आपको बता दूँ कि स्वातंत्र्य जो हिंदी निबंधकार हैं उनमें शुरुआती यदि हम दृष्टिकोण से देखें तो देवेंद्र सत्यार्थी, विद्यानिवास मिश्र, प्रभाकर माचवे, वामपक्ष वेनिपुरी आदि ऐसे हैं जिन्होंने शुरुआत के दृष्टिकोण से अपने निबंध लिखे, किंतु उसमें हम सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो योगदान है वह आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपने निबंधों में जो एक लोक साहित्य है या जो प्रांतों की अलग-अलग जो विशेषताएँ हैं, उन हमारी जो परंपरा है, हमारी संस्कृति, हमारी ऐतिदेशीय जो परंपराएँ हैं, उन सब का विवेचन उन्होंने अपने निबंध में किया है। और इसी कारण से आचार्य शुक्ल के पश्चात यदि सर्वाधिक किसी ने प्रसिद्धि प्राप्त की तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने की थी। विद्यानिवास मिश्र के जो निबंध हैं उसमें लोक जीवन की जो थाती है वह अधिक मिलती है, जिसमें सांस्कृतिक परंपरा की अपनी एक आधारभूमि है। देवेंद्र सत्या सत्यार्थी ने विभिन्न प्रांतों की यात्रा करके अपने निबंधों में लोक साहित्य पर विशेष रूप से उनका परिचय करवाया। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने परंपरा और संस्कृति से संबंधित हमारी जो विशेषताएं उससे सामान्य उसकी जानकारी पाठकों को प्रदान की। राम वृक्ष बेनीपुरी ने भावात्मक निबंध लिखे तो स्वतंत्र हिंदी निबंध साहित्य की दूसरी पीढ़ी के जो महत्वपूर्ण लेखक आए उनमें हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, रविंद्रनाथ त्यागी, कुबेरनाथ राय, शिव प्रसाद सिंह सितारे आदि है। हिंदी निबंध को हास्य व्यंग्य के पुट में एक अलग ही स्थान देने वाला कि निबंध में व्यंग्य ही की धारा एक अलग ही होती है, उसको यदि शुरुआत करें, उसको शुरुआत से प्रौढ़ रूप प्रदान करें तो उसमें हरिशंकर परसाई का बहुत बड़ा योगदान है। हरिशंकर परसाई जी ने सामाजिक, राजनीतिक आदि जितने भी विषय हैं उन सभी विषयों में उन्होंने अपनी व्यंग्यात्मक जो चोट की है वह आज भी पाठकों को पसंद है। परसाई जी का पूरे निबंध परसाई की रचनावली में मिल जाते हैं जो कई भागों में। कुछ जो प्रमुख उनके निबंध मुझे जो या, याद आ रहे हैं उनमें सदाचार का ताबीज, सुनो भाई साधो, निठल्ले की डायरी, भोला राम का जीव आदि हैं। शरद जोशी और रविंद्रनाथ त्यागी भी इसी तरह के लेखक हैं, यानी वे भी व्यंग्य लेखक हैं जिन्होंने आचार्य जिन्होंने हरिशंकर परसाई जी की परंपरा को ही आगे बढ़ाया था। मैंने पूर्व में स्पष्ट कर दिया था आपको कि हिंदी निबंध की जो ये दो स्वतंत्रता के पश्चात जो हिंदी निबंध है उसमें यदि दो धाराएं मैंने आपको स्पष्ट कर दी। पहला जिसमें मैंने आपको आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, देवेंद्र सत्यार्थी, विद्यानिवास मिश्रा आदि, रामवृक्ष बेनीपुरी और प्रभाकर माची, तो दूसरी धारा के अंतर्गत मैंने आपको हास्य व्यंग्य से संबंधित हिंदी निबंधकारों का परिचय करवाया। तीसरी धारा में यदि हम देखें तो जो उसके बाद है उसमें नंददुलारे वाजपेयी, डॉक्टर नगेंद्र, श्याम सुंदर दास आदि बहुत महत्वपूर्ण निबंधकार हैं, जिनके निबंधों में आचार्य शुक्ल की तरह आत्मपरक निजी व्यक्तित्व और शैली की एक छाप देखने को मिलती है। आधुनिक हिंदी साहित्य के इन सौ वर्षों में देखें तो इस दृष्टिकोण से देखें तो पंद्रह बीस जो निबंधकार हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। उन निबंधकारों का लगभग मैंने आपके सामने उनके नाम दे दिए हैं। जो नाम थोड़ा सा मेरे दृष्टिकोण में छूट रहा है वो है जैनेन्द्र। जैनेन्द्र के निबंध अधिकांश दार्शनिक विषयों पर हैं, जिसमें मनोवैज्ञानिक और विश्लेषण अधिक है। डॉक्टर नगेंद्र ने मुख्य रूप से साहित्यिक विषयों पर ही लेख, लेखन किया था। और नगेंद्र के विषय में डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त का यह कहना है कि उनके निबंधों में आचार्य शुक्ल की मौलिकता, हजारी प्रसाद की रोचकता और गुलाब राय की स्पष्टता और सरलता देखने को मिलती है, जिन्होंने एक और पाश्चात्य काव्यशास्त्र का गंभीर अनुशीलन किया तो दूसरी ओर प्राचीन भारतीय आचार्यों की काव्यशास्त्रीय परंपरा से भी पाठकों को परिचित करवाया। अतः उनके दृष्टिकोण में एक अपूर्व सामंजस्य का संतुलन हमें डॉक्टर नगेंद्र में देखने को मिलता है। आचार्य शुक्ल एवं हजारी प्रसाद जी की निबंध शैली या उनकी लेखन परंपरा को आगे बढ़ाने का यदि किसी व्यक्ति को श्रेय जाता है तो वह डॉक्टर नगेंद्र ही है, ऐसा आचार्य ऐसा डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त का मानना है।
और आधुनिक जो निबंधकार हैं उनमें अंतिम जो कड़ी में हम देखें तो शांतिप्रिय द्विवेदी, धीरेन्द्र वर्मा, डॉक्टर सत्येंद्र सहल, अज्ञेय, सरनाम सिंह, चंद्रबली पांडे, सेठ गोविंदास, रांगेय राघव आदि बहुत महत्वपूर्ण हैं। और पूर्व में यदि हम देखें तो उससे पूर्व में डॉक्टर रामविलास शर्मा, रामधारी सिंह दिनकर और शिवदान सिंह चौहान, अमृत राय आदि ऐसे निबंधकार हैं जिन्होंने प्रगतिवादी विचारधारा से संबंध अपने निबंध लिखे और जिसमें उनकी यह स्पष्ट छाप देखने को मिलती है। अब हम अपने इस दूसरे अध्याय के अंतर्गत जो मैंने प्रमुख निबंधकारों से आपका परिचय करवाया नाम, अब हम आधुनिक हिंदी के जो प्रमुख निबंधकार हैं उन निबंधकारों में कुछ जो बहुत महत्वपूर्ण हैं उनकी एक एक करके हम समीक्षा हम व्याख्यान के तीसरे भाग में आपको बताया जाएगा।